नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र, Mishra Sanskrit Prabodh इस चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग shishupal vadh को पढ़ रहे हैं। पहले हम लोगों ने चार श्लोकों को पढ़ लिया है और इनमें, इन श्लोकों में नारद जी की अलग अलग पदार्थों से अलग अलग वस्तुओं से तुलना का वर्णन कभी कर रहा है। तो अब कभी नारद जी की हिमालय के साथ समानता का वर्णन कर रहे हैं, कभी नारद जी की हिमालय के साथ समानता का वर्णन कर रहा है। दधानमम्भोरुह केसरद्युतीर जटाः शरच्चंद्रमरीचिरोचिषं विपाक पिंगास्तुहिनस्थलीरुहो धराधरेन्द्रं व्रतति ततिरिव। अब देखिए, बता रहे हैं कि नारद जी किस प्रकार के हैं। दधानम, दधानम यानी कि धारण कर रहे हैं। किसको धारण कर रहे हैं? जटाह, जटाओं को धारण कर रहे हैं। किस प्रकार की जटाओं को? अम्भोरुह, अम्भो, अम्भः कहते हैं जल को, और रूह माने उत्पन्न होने वाला। अम्भोरुह यानी कि कमल, माने जलसी, माने जले उत्पद्यते अम्भसी रोहन्ति अम्भोरुहाः यानी कि कमलानी। और उनका जो केसर होता है, तो कमलों का जो केसर है जिस प्रकार का, उस केसर की द्युति, द्युति यानी कि कांति, उस केसर की कांति के समान है कांति जिनकी।
जिन जिनकी
इस प्रकार की जटाओं को, इस प्रकार की जटाओं को धारण
करने वाले।
जटाह दधानम। दधानम में कौन सा प्रत्यय हुआ है? तो इसमें शानच प्रत्यय हुआ है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि दधानम इत्यत्र कः प्रत्ययः, वसानम इत्यत्र कः प्रत्ययः, शानच प्रत्यय पूछा गया है।
हम्म।
ऐसे पिछले श्लोकों में आया था स्फुटोपमं भूति सितेन शंभुना, इसमें किसका वर्णन है? तो स्पष्ट रूप से वहाँ शंभुना शब्द दिया गया है, लेकिन शंभु का वर्णन है नहीं, क्योंकि स्फुटोपमम का मतलब होता है स्फुट है उपमा जिसकी शंभु के साथ में। ऐसे हुए नारद जी, तो नारद जी का वर्णन है। तो ध्यान दीजिएगा, दधानम में कौन सा प्रत्यय हुआ है?
सानच प्रत्यय।
शानज प्रत्यय हुआ है। दधानम किसको दधानम, किसको धारण कर रहे हैं? जटाह, जटाओं को। जटाओं की द्वितीय कांति कैसी है? तो अम्भोरुह यानी कि कमल की केसर की तरह द्वितीय है जिसकी, बहुव्रीहि हुआ है। अम्भोरुह केसरस्य द्युतिरिव द्युतिर्यस्य। और कैसे हैं नारद जी, कैसे हैं? तो देखिए ये जटा का विशेषण है। और नारद जी का विशेषण क्या है? तो ये नारद जी का शरत चंद्र मरीचि रोचिशम, शरत चंद्र यानी शरतकालिक जो चंद्रमा, उसकी मरीचि यानी किरणों की रोचि यानी कि कांति के समान कांति है जिसकी। शरत चंद्र के मरीचि यानी किरणों की रोचि यानी कि कांति के समान रोचि, हम्म, रोचिरिव रोचिर्यस्य कांतिरिव कांति यस्य, शरत चंद्र की मरीचि यानी कि किरणों की कांति के समान कांति है जिसके, ऐसे कौन हुए?
कांति है जिनकी। यस्य।
नारद जी।
नारद जी हुए।
माने शरद चंद्र का शरद चंद्रमा जो होता है एकदम श्वेत वर्ण, शुभ्र वर्ण का होता है तो उसी की किरणों की कांति के समान कांति नारद जी की भी है, वे भी शुभ्र वर्ण के हैं। अब देखिए उनकी तुलना किससे कर रहे हैं कि विपाक पिंगास तुहिन स्थली रूहो धराधरेन्द्रम व्रतति ततिरिव। उन धरा इव जो शब्द इसको यहाँ पर आप कहाँ लाइए, यहाँ धराधरेंद्र के पास लाइए। धराधरेंद्रम इव, धराधरेंद्र की तरह। धराधरेंद्र का मतलब होता है हिमालय, यानी
धारा मतलब पृथ्वी और धरेंद्र पृथ्वी पर
धराधर, धराम धरती धराधर, धराम धरती धराधर, धरा को धारण करने वाला तो धराधर कहते हैं पर्वतों को।
जो पृथ्वी को धारण किया है।
और धराधराणाम इंद्र, धराधरेंद्र, जो धराधरों का भी इंद्र है, यानी पर्वतों का भी जो इंद्र है।
इंद्र है ऐसे हैं।
तो पर्वतराज हिमालय, धराधरेंद्र यानी कि हिमालय।
हम्म।
और हिमालय जिस प्रकार से व्रतती तती व्रतती यानी कि लताएँ, और तति कहते हैं पंक्तियों को। तो
लताओं की जो पंक्तियाँ हैं।
तो व्रतती यानी कि लताओं की तति यानी जो पंक्तियाँ, उन पंक्तियों को जिस प्रकार से हिमालय धारण करता है। तो नारद जी की जिस प्रकार से जटाएँ पीली पीली हैं, नारद जी पीली पीली जटाओं को धारण कर रहे हैं, उसी प्रकार से हिमालय भी जो है क्या कर रहा है, पीली पीली लताओं को धारण कर रहा है।
धारण कर रहा है।
और वो लताएँ उनमें विशेषण दिया है विपाक पिंगाह। विपाक यानी पकने के कारण, विपाकेन पिंगाह, विपाकेन विपाक के कारण पिंगाह पीली हो गई है, तृतीय तत्पुरुष। और तुहिन स्थली रुह, तुहिन कहते हैं बर्फ़ को, और तुहिन स्थली स्थली माने भूमि तो बर्फ़ भूमि में रुह माने उत्पन्न होने वाली। तो भाई हिमालय पर जो बर्फ़ भूमि है, उस भूमि में रुह यानी उत्पन्न होने वाली जो व्रतती यानी कि लताओं की तति यानी पंक्तियाँ हैं, जो कि विपाक यानी पकने के कारण पिंगा पीली हो गई हैं, उनको दधानम धारण करता हुआ धराधरेंद्र यानी पर्वतराज हिमालय जिस प्रकार से कांत सुशोभित होता है, उसी प्रकार से नारद जी भी अपनी पीली पीली जटाओं को धारण करते हुए सुशोभित हो रहे हैं।
धरा धरेंद्र हिमालय सुधा हो रहे हैं
तो यहाँ पर जो है हिमालय से नारद जी की तुलना की गई है।
की गई है।
चलिए, अंभोरुह केसर द्वितीय माने कमल, अंभोरुह माने कमल, केसर केसर द्वितीय यानी कि के समान कांति वाली जटाह जटाओं को धारण किए हुए, दधानम माने धारण किए हुए। और स्वयं नारद जी कैसे हैं? शरत चंद्र मरीचिरोचिषम, शरतकालिक चंद्रमा की किरणों के समान कांति वाले हैं। अतएव इसीलिए विपाक पिंगा माने पकने से पीले वर्ण वाली, तुहिन स्थली रुहा माने तुषार भूमि माने कि बर्फ़ भूमि पर उगने वाली जो लता पंक्तियाँ हैं, उन लता पंक्तियों को माने कि व्रतती की तति, व्रतती माने लता, तति माने पंक्तियों को दधानम माने धारण करता हुआ धराधरेंद्रम इव हिमालय पर्वत के सदृश अमुम नारद इत्यबोधि उन्हें नारद इस प्रकार से समझा।
जाना।
बात समझ में आ गई कि नहीं?
जी महोदय।
चलिए <clears throat> तो यहाँ पर देखिए इव शब्द का प्रयोग है और धराधरेंद्र से तुलना की गई है नारद जी की, इसलिए स्पष्ट रूप से यहाँ पर उपमा अलंकार है। चलिए अगला श्लोक देखते हैं। तो अब नारद जी की जो है उपमा बलराम जी के साथ में इन्होंने की है। बलराम जी के साथ समानता नारद जी की बतलाई है। महर्षि नारद जी की बलराम जी के साथ समानता कवि बतला रहा है। पिशंगमौंजी युजमर्जुन छबिम वसानमेणा जिनमंजन द्युति सुवर्ण सूत्रा कलिता धराम्बराम विडम्बयंतम क्षितिवाससस्तनुम। देखिए विडम्बयंतम यानी कि अनुकरण करता हुआ, अनुकुर्वाणम, अनुकरण कर रहे हैं। कौन अनुकरण कर रहे हैं? नारद जी अनुकरण कर रहे हैं। तनुम यानी शरीर का, किसके शरीर का? क्षितिवाससः। क्षिति कहते हैं काले को, तो काला वाससः कहते हैं वस्त्र को, तो काला वस्त्र है जिसका, तो काला वस्त्र यानी कि नीला वस्त्र है जिसका, वैसे हैं भगवान बलराम। तो बलराम के तनु, क्षितिवाससा षष्ठ्यंत है, बलराम के तनु माने तनु को, शरीर को, विडम्बयंतम यानी कि अनु अनु अनुकुर्वाणम माने कि अनुकरण करते हुए।
हम्म। हम्म धारण अनुप्रमाणम। हम्म।
नारद जी किस प्रकार से हैं? जो उसके बलराम के तनु यानी शरीर को अनुकरण कर रहे हैं, यानी उसकी तरह हैं, उसके तुल्य हैं, आर्थी उपमा है।
हम्म हम्म।
और उनका जो तनु है किसका?
बलराम
क्षितिवास सह का, बलराम जी का तनु कैसा है? तो बता रहे हैं कि सुवर्ण सूत्रा कलिता धराम्बराम, सुवर्ण के सूत्र से, सुवर्ण यानी सोने का सूत्र, उससे आकलित माने बंधा हुआ है, अधर माने नीचे वाला, अंबर माने कपड़ा, नीचे का कपड़ा यानी कि जो माने अंतरीय या जिसको हम धोती बोलते हैं ना, जिसको जैसे लोग धोती पहनते हैं, धोती बांधते हैं, जो कमर के नीचे जो कपड़ा बांधा जाता है, तो उस वो कपड़ा जो है वो सुवर्ण के सूत्र से आकलित यानी बंधा हुआ है।
हम्म। बधा हुआ है।
अधरांबर यानी कि नीचे का <clears throat> अंबर यानी कि कपड़ा, किसका, किसके शरीर में?
वस्त्र। कपड़ा।
तो अधर अधरांबर है जिस शरीर में, ऐसा जो शरीर है स्थितिवाससा यानी कि बलराम जी का, उसका विडम्बयंतम यानी अनुकरण करते हुए हैं नारद जी।
बलराम बलराम जी का नारद जन कर रहे हैं।
अब जरा नारद जी के बारे में देख लेते हैं कि देखिए बलराम जी के जो आ, कपड़े को नीचे वाले धोती को बांधने वाला जो सूत्र है, धागा है, वो सुवर्ण का है यानी पीला पीला है, और माने कि मेखला के रूप में नारद जी भी पीली पीली मौंजी की मेखला पहने हुए हैं,
वो स्वर्ण के पीला पीला है। हम्म। हम्म वो भी सोने के समान दिख रहा है पीली पीली।
तो वो भी सोने के समान पीली पीली दिख रही है, यानी कि कमर में जो लपेटे हुए हैं नारद जी और बलराम जी जो कमर में लपेटे हुए हैं सुवर्ण का सूत्र, वो भी पीला पीला है, और उसके द्वारा बांधा हुआ जो वस्त्र है वो काला काला है, बलराम जी का भी और नारद जी का भी, क्योंकि
हाँ। वो भी पीली पीली है। वह पीला पीला है। हाँ। हाँ जी ये भी नीला नीला है वो।
नीला नीला।
नारद जी भी जो चर्म धारण किए हुए हैं, जो एणाजिन धारण किए हुए हैं, वो भी अंजन द्युति है।
हम्म। हम्म।
अंजन कहते हैं काले और द्युति माने कांति। तो काली काली कांति यानी चमक है जिसकी ऐसा एणाजिन, एण का मतलब होता है कोई मृग विशेष, काला काला मृग, और उसका अजिन माने होता है चर्म।
हम्म।
एणाजिन माने एण का चर्म, एण का अजिन, एण मतलब
तो उनका एण का चर्म जो है एण का जो एण वो अंजन द्युति है का, काजल को कहते हैं।
अजिन है वो अंजन द्युति है। अंजन कहते हैं काजल को, तो काजल की द्युति के समान द्युति है उसकी, एण के अजिन की यानी कि मृग के चर्म की, और उसको बसानम माने धारण कर रहे हैं।
चर्म की धारण किए हुए हैं।
और उसको कैसे बाँध रखे हैं, तो वहाँ पर मेखला अपनी कैसी है उनकी, तो पिशंग यानी कि पीली पीली जो मौंजी है, उस मौंजी से युक्त है नारद जी।
हाँ जी महोदय।
पिसंग मौंजी उजम, पिसंग यानी पीली मूंज से बनी हुई मेखला से युक्त हैं इस, और वो सुवर्ण सूत्र से युक्त हैं। उनका जो अधरांबर है वो काला काला है, इनका एणाजिन जो है वो अंजन द्वितीय, अंजन माने काजल के समान द्वितीय है, उसकी काला काला है। एण एण माने एण मृग, और उसका अजिन माने चर्म। आ समझ में है कि नहीं?
हाँ।
और नारद जी कैसे हैं? अर्जुन छवि, अर्जुन वृक्ष होता है, एकदम सफ़ेद सफ़ेद वृक्ष होता है, तो अर्जुन की छवि के समान छवि है किसकी?
जिसकी है।
ऐसे कौन है?
ऐसे हैं नारद जी हैं।
नारद जी। बात समझ में है कि नहीं?
हाँ।
अच्छा, हमारे बलराम जी भी क्या हैं? सफ़ेद सफ़ेद हैं।
सफ़ेद सफ़ेद हैं गोरे गोरे से हैं।
बात समझ में है कि नहीं? तो बलराम जी भी गोरे हैं, नारद जी भी गोरे हैं। बलराम जी का जो वस्त्र है नीचे वाला वो भी काला है, नारद जी का जो नीचे का वस्त्र एण का बना हुआ, एण का चर्म है, वो भी अंजन की माने कज्जल की द्वितीय के समान द्वितीय है उसकी, उसको बसानम। भाई साहब बसानम में कौन सा प्रत्यय है? सानज प्रत्यय है, पूछा गया है।
हम्म।
और आ, उनकी मेखला
और दधानम में था सानज पड़ते इधर इधर भसानम में सानज पड़ते हैं।
बसानम में भी सानज प्रत्यय है, और सुवर्ण सूत्र से बाँध रखे हैं वो अधराम्बर अपना, यानी कि बलराम जी धोती बाँध रखे हैं, और वो पिसंग मौंजी से पीली पीली मूंज है की बनी है, उधर सुवर्ण सूत्र भी पीला पीला है।
बलराम जी बाँध रखे हैं और मौंजी से बाँध रखे हैं इन्होंने। हाँ और
और इस प्रकार के, और वो अर्जुन अर्जुन छवि तो दोनों ही हो जाएँगे, सफेद सफेद अर्जुन के पेड़ की तरह छवि है जिसकी। बात समझ में है कि नहीं?
हाँ और और इन के जो उसके
तो इस प्रकार से एकदम सब बढ़िया बढ़िया उपमाएँ बन जा रही हैं, उसमें कोई समस्या नहीं है। तो यहाँ पर विडम्बयंतम यानी अनुकरण कर रहे हैं किसके? बलराम जी के शरीर का कौन? नारद जी।
नारद जी
इसलिए यहाँ पर आर्थी उपमा है, उपमा अलंकार है, ये एकदम स्पष्ट है। और कहीं पर भी माने कुछ भी पूछा जाए, इसमें कोई भी पंक्ति दी जाए तो सभी पंक्तियों में उपमा ही है, उपमा से भिन्न कोई अलंकार नहीं है, तो कोई समस्या ही नहीं है। चलिए
सबकी तुलना ही की गई है जो जो है इनके अंदर वो है उनके अंदर।
सब वहाँ पर जो है, अब अर्जुन छवि में भी उपमा है, अंजन द्युति में भी उपमा है, स्थितिवाससा तनुम विडम्बयंतम में भी उपमा है, सब जगह उपमा ही है।
ये तो उपमा है।
बात समझ में आ गई कि नहीं?
आ गई जी।
चलिए भाई एक बार अन्वयार्थ देख लेते हैं।
चलिए देख लेते हैं।
पिशंग मौंजी युजम पीले वर्ण की मोज निर्मित मेखला धारण किए हुए और अर्जुन छविम अर्जुन वृक्ष के सदृश शोभा वाले।
छवि गोरे गोरे से
अंजन द्युति एणाजिनम काले वर्ण के मृगचर्म को धारण किए हुए बसानम मने धारण किए हुए सुवर्ण सूत्रा कलिता धराम्बराम मैंने सुवर्ण निर्मित मेखला से बांधे हुए अधो वस्त्र वाले और क्षितिवास तथा मने नीले वर्ण के वस्त्र को धारण करने वाले बलराम जी के शरीर का तनु माने शरीर का विडम्बयंतम यानी अनुकरण करते हुए इन्हें नारद जी इस प्रकार से समझा। बात समझ में आ गई कि नहीं?
आ गई।
और यहाँ पर कौन सी उपमा है? आर्थी इयम उपमा। ये यहाँ पर आर्थी उपमा है क्योंकि इबादी शब्द का कोई प्रयोग नहीं है। इब यथा इत्यादि का प्रयोग नहीं है।
नहीं है। नहीं।
आकलित मतलब होता है बद्ध, याद रखिएगा। और यहाँ पर वसानम में क्या है? बस आच्छादन इस धातु से सानच हुआ है। एणाजिनम का मतलब है कि कृष्ण मृग चर्म और अंजना द्वितीय का मतलब है अंजन वर्ण वाले यानी कि काला काला।
अंजन इव द्वितीयस्य।
और अर्जुन छबिम का मतलब है धवल कांति। धवल का मतलब अर्जुन का मतलब धवल होता है।
सफ़ेद सफ़ेद से गोरे गोरे से।
चलिए तो इसके साथ ही अच्छा यहाँ पर देखिए शब्दार्थ याद रखना है हमको, किसमें किसका वर्णन किया गया है। पूछा आपसे जाएगा विडम्बयंतम स्थितिवास सस्तनुम इस पंक्ति से किसका संकेत है? अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, स्थितिवाससा का मतलब तो बलराम जी होता है, लेकिन जब पूरे का अर्थ निकालेंगे तो बलराम बलराम जी के तनु यानी शरीर को विडम्बयंतम अनुकरण करने वाले तो हो जाएगा नारद जी।
हम्म।
बात समझ में है कि नहीं? इसलिए याद रखिएगा स्थितिवाससा कौन है?
हम्म।
तो बलराम जी हैं। और विभक्ति षष्ठी एक वचन तो शब्दार्थ और पंक्ति किसको कह रही है ये बात हमको याद रखनी चाहिए, ठीक है।
हम्म।
इसके साथ ही अगले वीडियो में अगले श्लोकों के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।